Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं, यूट्यूब पर आपका यूट्यूब का चैनल है, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपनी यूट्यूब वीडियोस में thumbnail को कैसे लगा सकते हैं। अगर आप अपने thumbnail को चेंज करना चाहते हैं वीडियो में लगाने के बाद, तो आप अपने thumbnail को चेंज कैसे कर सकते हैं, सब कुछ मैं आपको मोबाइल फ़ोन से, वाई टी स्टूडियो से ही करके दिखाऊंगा। आपको पीसी या लैपटॉप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो छोटी सी वीडियो है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले डायरेक्ट अपनी वाई टी स्टूडियो की एप्लीकेशन है उसे ओपन कर लेना है और इसमें अपने यूट्यूब चैनल से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने आपका चैनल का डैशबोर्ड आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे कंटेंट वाले सेकंड नंबर पे जो है नीचे उस पे जाना है, कंटेंट वाले पेज पे जाना है और यहाँ पे आपकी सारी वीडियोस आ जाएंगे। अब जिस वीडियो में thumbnail लगाना चाहते हैं आपको उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं फर्स्ट वाली वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको thumbnail लगाने के लिए यहाँ पे ऊपर पेंसिल का आइकन दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, टॉप राइट में आप देखिए यहाँ पे पेंसिल का आइकन है एक, आपको इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। तो मैं पेंसिल वाले आइकन पे मैंने जैसे ही क्लिक किया तो इस तरीके से ये ओपन हो गया और यहाँ पे फिर से फ़ोटो के ऊपर लेफ़्ट साइड में ही पेंसिल का आइकन आ रहा है। तो thumbnail लगाने के लिए आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके पास चेंज का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे ही चेंज पे क्लिक करेंगे आप अपनी गैलरी में पहुँच जाएंगे और वहाँ से जो आप thumbnail यहाँ पे लगाना चाहते हैं वो thumbnail आप यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे चेंज कर पे क्लिक करूँगा। तो जैसे मान लीजिए मैंने एक thumbnail आपको सिखाने के लिए इस तरीके से यहाँ पे लगा दिया, चेंज पे क्लिक करके गैलरी में से thumbnail यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया। आप सिंपल आपको डन पे क्लिक करना है। डन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो thumbnail है वो तुरंत चेंज हो जाएगा, तुरंत लग जाएगा आपकी वीडियो में। तो इस तरीके से आप अपनी यूट्यूब चैनल की अपनी वीडियोज़ के अंदर thumbnail को लगा सकते हैं या फिर उसे चेंज कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आप सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपनी यूट्यूब वीडियोस में thumbnail लगा सकते हैं या अपने thumbnail को चेंज करना चाहें तो वो कैसे कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.